नमस्कार, मैं आशा स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल Asha cooking corner में। और आज मैंने बनाई है ये बहुत ही tasty matar ki sabzi और इसमें मैंने मटर को पीस कर ये सब्ज़ी बनाई है और बहुत सी जगह पर इसको matar ka nimona भी कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही हेल्दी भी होती है और बहुत ही जल्दी बन भी जाती है। तो ये देखिए, मटर का सीज़न भी है अभी, वैसे ख़त्म होने वाला है, गर्मियाँ शुरू हो गई हैं। तो यहाँ पर मैंने ले ली है मटर, उनको छील लिया है, उनको अच्छे से पानी में धो, धोने के बाद इनको मैंने डाल लिया एक मिक्सी के जार में और इनको मैं पीस लूँगी अब। और बाकी का जो सामान है, जैसे कि ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इनको मैं इस तरीके से इसमें डालकर कूट कर एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। और उसके बाद मैं टमाटर और प्याज का मैंने काट लिया, साथ में आलू भी काट लिए हैं। और ये मटर भी हमारी देखिए बिल्कुल पीस कर तैयार हो गई है। सारा सामान मेरा जो है एकदम तैयार हो चुका है सब्ज़ी बनाने के लिए। और ये मटर को हमने थोड़ा दरदरा सा पीसा है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। आप इस सब्ज़ी को lunch dinner में बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगती है। पूरी के साथ, चावल के साथ, पराठे के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी लगेगी, हर चीज़ का ये स्वाद बढ़ा देगी। तो यहाँ पर मैंने देखिए गैस पर चढ़ा दिया है पतीला और उसमें डाला तेल। डेढ़ चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है, जो सब्ज़ी बनाने वाला चमचा होता है उससे। और फिर डाला था जीरा जीरा भुनने के बाद डाला प्याज प्याज भुनने के बाद मैंने डाला इसमें अपना अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। और जैसे ही वो पेस्ट भुन गया उसके बाद मैंने डाल दिए टमाटर। और अब मैं डाल रही हूँ मसाले। तो मसालों में मैंने डाला है एक चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच लाल मिर्च। और उसके बाद मैंने डाला इसके अंदर एक चम्मच मीट का मसाला, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी के अंदर। और उसके बाद मैंने इसको मसाले को अच्छे से भून लिया, ढककर अपने मसाले को थोड़ी देर पकाया ताकि टमाटर अच्छे से हमारे गल जाएं। और फिर बाद में टमाटर को इस तरीके से थोड़ा मैश कर लिया और मसाला हमारा एकदम तैयार हो गया, अच्छे से भुन गया। उसके बाद मैंने डाल दिया इसके अंदर टमाटर, सॉरी आलू अपने कटे हुए, और आलू को भी मसाले के साथ दो तीन मिनट के लिए भून लिया। और फिर उसके आलू भुनने के बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया अपना मटर का जो हमने पेस्ट बनाया था वो। और अब इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे आलू और मसाले के साथ। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं इसमें मटर को भुनते भुनते। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी पानी। पानी जो है आप अपने हिसाब से डालिए, अगर आपको पतली तरी वाली सब्ज़ी ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा पानी डाल सकते हैं, वरना आप गाढ़ी सब्ज़ी खाते हैं तो पानी कम डालिए। हमारे यहाँ पर सबको जो है थोड़ी तरी वाली सब्ज़ी पसंद है तो मैंने इसके अंदर थोड़ा पानी ज़्यादा डाला है। और अब इसको ढककर मैं पका लूँगी जब तक हमारे आलू अच्छे से पक ना जाए। और ये देखिए अब जो है सब्ज़ी मेरी एकदम तैयार हो चुकी है। और अब मैं डाल दूँगी इसके अंदर धनिया।
और इसको थोड़ा सा चला लेंगे। सब्ज़ी एकदम बनकर तैयार है और ये देखिए गर्मा गर्म हमारी सब्ज़ी और साथ में चावल तैयार हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये खाने में। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ में अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरीके के और वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलती हूँ मैं आपसे एक और वीडियो में, तब तक के लिए।